Hello friends, welcome to MASTERsTuDyHuB. मैं शानू राणा आज बात करेंगे UP B.Ed Special में सामान्य ज्ञान के 50 क्वेश्चंस पर, जो कि यूपी बीएड के प्रीवियस ईयर का practice set है। इसमें सामान्य ज्ञान के 50 क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिए। पसंद है तो like और शेयर जरूर करिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, ये है यूपी बीएड का practice set पिछले साल का, और इसमें 50 क्वेश्चंस होंगे सामान्य ज्ञान के। और वीडियो के लास्ट में फ्रेंड्स आप लोग अपने स्कोर मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ। क्वेश्चन नंबर 1 है, अंगूर से शराब बनाने का उद्योग किस प्राकृतिक प्रदेश में महत्वपूर्ण है? तो अंगूर से शराब बनाने का उद्योग जो है, जो वाइन बनाने का उद्योग है, किस प्राकृतिक प्रदेश में महत्वपूर्ण है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, भूमध्य सागरीय प्रदेश में महत्वपूर्ण है। तो भूमध्य सागरीय प्रदेश को उद्यमशील प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? उद्यमशील प्रदेश। क्वेश्चन नंबर 2, निम्नलिखित में से कौन सा मत भारत के संविधान की समवर्ती सूची में है? तो इनमें से बताना है कौन सा मत भारत के संविधान की समवर्ती सूची में है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन। तो फ्रेंड्स, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन जो विषय है ये केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का ही विषय होता है। और समवर्ती सूची जो है इस पे राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ही अपने कानून बना सकते हैं, लेकिन जो अंतिम निर्णय होता है, जो मान्य वाला होता है, जो अंतिम वाला, वो केंद्र सरकार का ही होता है। अगर इनके विषय की बात की जाए कि समवर्ती सूची में कितने विषय होते हैं, तो 52 विषय होते हैं। कितने होते हैं? 52। ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, एक समूह जिससे तुलना करके हम अपनी परिस्थिति की परख कर सकते हैं क्या कहलाता है? तो हम अपनी परिस्थिति की जिससे परख करते हैं वो समूह क्या कहलाता है, हम अपनी तुलना करके, तो इसको ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, संदर्भ समूह कहते हैं। क्या कहते हैं? संदर्भ समूह। क्वेश्चन नंबर 4, निम्नांकित में जोड़ों में किसका सुमेल है? तो इनमें से बताना है कौन सा जोड़ा सुमेल है। तो फ्रेंड्स, जो ए वाला है एलोरा की गुफाएं, ये शक शासकों ने नहीं बनवाई थी, ये राष्ट्रकूट के टाइम पर बनवाई गई थी। और ये कहाँ पर है? ये औरंगाबाद में है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। मीनाक्षी मंदिर ये पल्लव शासकों ने नहीं बनवाया था, ये पांड्य राजाओं ने बनवाया था। इनका नाम था कुलशेखर। क्या नाम था? कुलशेखर। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में है। और ये ऑप्शन सी जो है खजुराहो के मंदिर, ये चंदेल शासकों ने ही बनवाए थे। किसने बनवाए थे? चंदेल शासकों ने ही बनवाए थे। और ये खजुराहो मंदिर कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में है। ऑप्शन डी वाला जो है महाबलीपुरम के मंदिर, ये राष्ट्रकूट शासकों ने नहीं बनवाए थे, ये पल्लव राजा था नरसिंह, नरसिंह ने बनवाए थे। और ये महाबलीपुरम ये भी तमिलनाडु में है। तो फ्रेंड्स, इसका सुमेल वाला कौन सा सही है? तो ये खजुराहो मंदिर जो कि चंदेल शासकों ने बनवाए थे, ये राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से कौन सी संस्था नहीं है? तो इनमें से बताना है कौन सी संस्था नहीं है, शासन प्रणाली, विवाह, अपराधी दल या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो ऑप्शन सी है अपराधी दल, ये कोई संस्था नहीं होती, बाकी विवाह और शासन प्रणाली ये संस्थाएँ होती हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो फ्रेंड्स, जब राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? यानी कि राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ पचासी में। कब हुई थी? 1885 में हुई थी। और उस समय भारत का गवर्नर जनरल, तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी वाला होगा, इनमें से कोई नहीं था। तो गवर्नर जनरल कौन था? तो ये लॉर्ड डफरिन था। कौन था? लॉर्ड डफरिन था। और लॉर्ड डफरिन का टाइम पीरियड जो था अट्ठारह सौ चौरासी से अट्ठारह सौ पचासी तक था। और लॉर्ड डफरिन से पहले लॉर्ड रिपन था। लॉर्ड डफरिन जो आया था ये अठारह सौ चौरासी में आया था, चौरासी से अट्ठासी तक था। कब था? चौरासी से फ्रेंड्स अट्ठासी तक था ये। और राष्ट्रीय कांग्रेस की जो पहली बैठक हुई थी, जो पहली इसकी बैठक हुई, अधिवेशन हुआ था पहला, ये कहाँ पर हुआ था? ये बम्बई में हुआ था, अठारह सौ पचासी में हुआ था। और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? ये डब्ल्यू सी बनर्जी थे। और राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ये ए ओ ह्यूम ने की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सी अकादमी भारत के, भारत में नृत्य, नाटक तथा संगीत के विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उत्तरदायी है? तो इनमें से बताना है कौन सी अकादमी ये भारत में नृत्य, नाटक, संगीत यानी कल्चरल एक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए जो उत्तरदायी है कौन सी है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, संगीत अकादमी है। संगीत अकादमी जो कि राष्ट्रीय स्तर की अकादमी है और इसकी स्थापना हुई थी 1953 में। कब हुई थी? 1953 में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से वह मौलिक अधिकार कौन सा है जिसे डॉक्टर भीमराव के, भीमराव अंबेडकर के अनुसार संविधान का दिल कहा जाता है? तो कौन सा मौलिक अधिकार है ये जिसे संविधान का, जिसे संविधान का दिल कहा जाता है? और ये भीमराव अंबेडकर ने ही कहा था संविधान का दिल। तो ये ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर होगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो फ्रेंड्स, जो मौलिक अधिकार हैं इनका स्रोत की अगर बात की जाए कि ये किस देश से लिए गए हैं, तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए गए हैं। कहाँ से लिए गए हैं मौलिक अधिकार? ये अमेरिका से लिए गए हैं और ये भाग तीन में है, हमारे संविधान के भाग तीन में है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। कहाँ से कहाँ तक है? बारह से पैंतीस तक है। और अगर बात की जाए कि संविधान का दिल या संविधान की आत्मा ये किस अनुच्छेद को कहते हैं, तो ये अनुच्छेद बत्तीस को कहते हैं। किस अनुच्छेद को? अनुच्छेद बत्तीस को कहते हैं संविधान का दिल या संविधान की आत्मा। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है ये किस अनुच्छेद में आता है? ये अनुच्छेद बत्तीस से पैंतीस में आता है। अनुच्छेद बत्तीस से पैंतीस तक है। तो प्रेजेंट टाइम में कितने मौलिक अधिकार हैं? तो छः मौलिक अधिकार हैं। और मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? सात मौलिक अधिकार थे। जो सातवां मौलिक अधिकार है संपत्ति का अधिकार, जो कि अब कानूनी अधिकार बन चुका है आर्टिकल तीन सौ ए के अंदर आता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पुत्री का अभाव मातृवंशीय परिवारों में कैसे पूरा होता है? तो फ्रेंड्स, पुत्री का जो अभाव होता है यानी कि लड़की की कमी है और मातृवंशीय परिवारों में कैसे पूरा किया जाएगा, तो किसी लड़की को गोद लेकर ही ये पूरा किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर टेन, किस वैदिक ग्रंथ में मंत्रों और देवताओं की प्रार्थना का संग्रह है? तो फ्रेंड्स, किस वैदिक ग्रंथ में मंत्रों और देवताओं की प्रार्थना का संग्रह मिलता है? तो हमारा जो सबसे प्राचीन वेद है, जो ऋग्वेद है, इसमें मंत्रों और देवताओं की प्रार्थना का संग्रह मिलता है। और, और ऋग्वेद के बारे में आप सभी को मैं हर बार बताता हूँ कि ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है, ये गायत्री मंत्र, इसमें, इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है, जो कि सूर्य की देवी सावित्री को समर्पित है। और अगर बात की जाए कि ऋग्वेद में ऋचाएँ कितनी हैं, तो ऋग्वेद में दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं और आठ अष्टक हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। कितने? एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए गठित निर्वाचन मंडल में सम्मिलित होता है, तो इनमें से क्या सम्मिलित होता है राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए? यहाँ पे जो राष्ट्रपति का निर्वाचन जब होता है तो आर्टिकल 54 के तहत क्या होता है, जो संसद के दोनों सदन, जो संसद होती है हमारे, तो उसके सदन, संसद के दोनों सदन और राज्य विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य इसमें अपना सम्मिलित होते हैं। और बात की जाए कि राष्ट्रपति पद किस आर्टिकल में दिया हुआ है, तो 52 में दिया हुआ है राष्ट्रपति पद। क्वेश्चन नंबर 12, वार्षिक पुष्कर मेला कहाँ आयोजित होता है? तो वार्षिक पुष्कर मेला ये राजस्थान के अजमेर जिले में आयोजित होता है, जो कि अक्टूबर से नवंबर के माह तक चलता है। कब से कब तक? अक्टूबर से नवंबर माह तक चलता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, द्वैता द्वैत द्वैताद्वैत सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो फ्रेंड्स, द्वैताद्वैत सिद्धांत के प्रवर्तक बताना है, तो ये ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। निम्बका, निम्बकाचार्य जो हैं ये द्वैताद्वैत सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। इनको निम्बकाचार्य या निम्बार्काचार्य भी कहते हैं। और इनमें बड़ा ही कंफ्यूजन होता है जितने भी ये दिए हुए हैं यहाँ पर ऑप्शन, तो शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, मध्वाचार्य और निम्बार्काचार्य, इन्होंने अपने अपने सिद्धांत दिए हैं जो कि आपस में इनके नाम बहुत मिलते जुलते हैं। तो शंकराचार्य जी ने दिया था अद्वैतवाद का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत? अद्वैतवाद का सिद्धांत शंकराचार्य जी ने दिया था। और रामानुजाचार्य ने दिया था विशिष्ट द्वैतावाद का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत? विशिष्ट द्वैतावाद का सिद्धांत रामानुजाचार्य ने दिया था। और मध्वाचार्य ने दिया था द्वैत अद्वैतवाद का सिद्धांत। कौन सा? द्वैत अद्वैतवाद का। और निम्बार्काचार्य का तो दिया ही हुआ है क्वेश्चन में, द्वैताद्वैत का सिद्धांत निम्बार्काचार्य ने दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पतंजलि का संबंध है, तो पतंजलि का संबंध आप सभी जानते होंगे योग से होता है, योग दर्शन से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है। तो फ्रेंड्स, कल मैंने वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आया था जैन धर्म के बारे में, जिसमें मैंने जैन धर्म का पूरा इतिहास उसमें कंप्लीट करवाया है।
जैन धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई, किस तरीके से जैन धर्म आगे बढ़ा, तो पूरा इतिहास मैंने हिस्ट्री जैन धर्म की उसमें कवर की हुई है। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण जो ग्रंथ है ये कल्पसूत्र है, और कल्पसूत्र के लेखक कौन है? भद्रबाहु हैं। कौन है? भद्रबाहु हैं। और कल्पसूत्र में ही जो जैन धर्म के जो तीर्थंकर हैं इनमें ही इनके बारे में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 16, राज्यपाल की दोहरी भूमिका से आप क्या समझते हैं? तो राज्यपाल की जो दोहरी भूमिका होती है उससे आप क्या समझते हैं? तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी वाला होगा, संवैधानिक शासक और केंद्र का एजेंट। तो राज्यपाल जो होता है ये संवैधानिक शासक होता है और ये केंद्र का एजेंट होता है। और राज्यपाल का जो अगर अनुच्छेद पूछा जाए कि किस अनुच्छेद में राज्यपाल दिया हुआ है, तो आर्टिकल 153 में राज्यपाल दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 17, अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो फ्रेंड्स जो अंत्योदय कार्यक्रम चलाया था तो इसका मुख्य उद्देश्य था, ऑप्शन सी वाला राइट आंसर होगा, गरीबों में से सबसे गरीबों की मदद करना। जो गरीब होंगे उनमें से भी जो सबसे गरीब होंगे उनकी मदद करना। क्वेश्चन नंबर नंबर 18, राष्ट्रपति द्वारा प्रवर्तित अध्यादेश है। तो फ्रेंड्स जो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है ये ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, संसद के पुनः एकत्र होने पर उसके सम्मुख अवश्य रखना चाहिए। कब रखना चाहिए? संसद के पुनः एकत्र होने पर उसके सम्मुख अवश्य रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स आर्टिकल जो 123 है ये इसके तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है और ये बहुत क्वेश्चंस में पूछा भी जाता है। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा कथन टैगा प्रदेश से संबंध में सत्य है? तो इनमें से बताना है फ्रेंड्स, टैगा प्रदेश के संबंध में सत्य कौन सा है इनमें से। यह प्रदेश यूरिया और उत्तरी अमेरिका में 45 डिग्री से 70 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच एक चौड़ी पट्टी के रूप में विस्तृत है, या इस प्रदेश में वनस्पति कोणधारी या शंकुधारी वन है, या लकड़ी काटना इस प्रदेश का मुख्य व्यवसाय है। तो इसके तीनों ही सही होंगे, ऑप्शन डी वाला उपरोक्त सभी सही। क्वेश्चन नंबर 20, किस स्थान से हड़प्पा सभ्यता से संबंधित पक्की मिट्टी का हल मिला है? तो किस स्थान पर हड़प्पा सभ्यता से संबंधित पक्की मिट्टी का बना हुआ हल मिला है? ये बनावली में मिला है। कहाँ पर मिला है? बनावली। और फ्रेंड्स पूछा जाए अगर कि बनावली कहाँ पर है, तो ये हरियाणा में है। कहाँ पर है? हरियाणा में है। और हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो ये 1921 में दयाराम साहनी जी ने की थी। किसने की थी? दयाराम साहनी ने 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर 21, सिंधु घाटी सभ्यता में अग्नि पूजा किस स्थान पर खोज की गई? अग्नि देवी से सिद्ध होती है। तो फ्रेंड्स सिंधु घाटी सभ्यता में जो अग्नि पूजा जो है ये किस स्थान पर खोजी गई? ये सुरकोटड़ा में की गई। कहाँ पर की गई? सुरकोटड़ा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है ये यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का टाइम पीरियड कब से कब तक माना जाता है? तो ये 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है। कब से कब तक? 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईस्वी तक। क्वेश्चन नंबर 22, तवा किसकी सहायक नदी है? तो फ्रेंड्स तवा जो है ये नर्मदा की सहायक नदी है और नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है ये अमरकंटक से होता है। कहाँ से होता है? अमरकंटक से होता है और नर्मदा नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। तो फ्रेंड्स विशाख दत्त ने अपनी एक मुद्रा राक्षस नाम से एक नाटक लिखा हुआ है, ये किससे संबंधित है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में दरबार में दुर्भिसंधियों के बारे में ये इसमें दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स मुद्रा राक्षस में किसका वर्णन मिलता है? चंद्रगुप्त मौर्य का वर्णन मिलता है और ये किसने लिखी है? ये विशाख दत्त ने लिखी है। क्वेश्चन नंबर 24, जूट सबसे अधिक कहाँ होती है? तो फ्रेंड्स जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बंगाल के डेल्टाई क्षेत्र में जूट का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है और विश्व में सबसे ज़्यादा भारत में ही उत्पादन होता है जो कि पश्चिम बंगाल में होता है। क्वेश्चन नंबर 25, भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? तो, तो फ्रेंड्स भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि गुलाम वंश का संस्थापक था, कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम बार अक्ता प्रदान किया था। और फ्रेंड्स मोहम्मद गौरी के दो महत्वपूर्ण युद्ध एग्जाम में पूछे जाते हैं। तराइन के युद्ध जो कि पृथ्वीराज चौहान से लड़े थे। तो पहला युद्ध तराइन का जो हुआ था ये ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, इसमें मोहम्मद गौरी हार गया था। फिर दूसरा हुआ था ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, इसमें पृथ्वीराज चौहान मर गया था। क्वेश्चन नंबर 26, विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। तो विश्व में अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, नवीन मोड़दार पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, समुदाय के लिए क्या अनिवार्य नहीं है? तो समुदाय यानी कि अगर किसी समुदाय की स्थापना करनी है या फिर एक संघ की स्थापना करनी है तो क्या अनिवार्य नहीं होता है? इसमें धर्म की आवश्यकता नहीं होती है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। बाकी एकता, विचार और भावना ये इनकी आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर 28, अर्थशास्त्र में रेश ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में ये ग्रेशम नियम जो दिया हुआ है ये किससे संबंधित है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, मुद्रा संचालन से संबंधित होता है। ग्रेशम का नियम क्या कहता है? ये कहता है कि जो बुरी मुद्रा होती है, बुरी मुद्रा ये अच्छी मुद्रा को चलन से जब बाहर कर दे तो इसको कहते हैं ग्रेशम का नियम। क्या कहते हैं? ग्रेशम का नियम। क्वेश्चन नंबर 29, स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री चुने गए थे हमारे भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जो कि इनका टाइम पीरियड जो देखा जाए तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस से अट्ठावन तक ये शिक्षा मंत्री के रूप में इन्होंने कार्य किया था। और महात्मा गांधी जी इनको ज्ञान सम्राट के नाम से इनको कहते थे। किस, क्या नाम दिया था? ज्ञान सम्राट। क्वेश्चन नंबर थर्टी, महात्मा गांधी ने वर्ष 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया था। तो फ्रेंड्स, महात्मा गांधी जी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्टार्ट किया था। ये 12 मार्च 1930 को शुरू किया था सविनय अवज्ञा आंदोलन। और ये कहाँ से किया था? ये दांडी से किया था। कहाँ से? दांडी से। और इसमें महात्मा गांधी के साथ 79 कार्यकर्ता इसमें शामिल हुए थे और ये 24 दिनों तक चला था, जो कि 200 मील तक इसमें यात्रा की थी। क्वेश्चन नंबर 31, आर्थिक दृष्टि से सर्वाधिक विकसित प्राकृतिक प्रदेश है। तो आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो सर्वाधिक विकसित प्राकृतिक प्रदेश कौन सा है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश। कौन सा है? पश्चिमी यूरोपीय प्रदेश। और मैंने अंगूर से शराब बनाने का जो बताया था वो किसके लिए प्रसिद्ध, वो कौन सा प्रदेश प्रसिद्ध है उसके लिए? ये भूमध्य सागरीय प्रदेश। कौन सा? भूमध्य सागरीय प्रदेश। और भूमध्य सागरीय प्रदेश को और किस नाम से जाना जाता है? इसको उद्यमशील प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो इनमें से किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा गिरनार में, जो कि गुजरात में है। यहाँ पर अशोक के शिलालेख नहीं मिलते, बाकी जगह अशोक के शिलालेख मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर 33, औरंगजेब ने अपने पिता को किस किले में नज़रबंद कर दिया जहाँ आठ वर्ष बाद नज़रबंदी की हालत में शाहजहां की मौत हो गई थी? तो फ्रेंड्स, जो औरंगजेब था इसने अपने पिता को बंद किया था आगरा के किले में, और ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, आगरा के किले में इसने बंद किया था और ये इसने अपने पिता को खाना पीना कुछ भी नहीं देता था, जिसमें इसकी मृत्यु हो गई थी शाहजहां की। और आगरा के किले की बात की जाए कि आगरा का किला किसने बनवाया था, तो ये अकबर ने बनवाया था। और फ्रेंड्स, इससे पहले एक क्वेश्चन मैंने क्वेश्चन आया था तो कि सबसे ज़्यादा से जो हिंदू सेनापति थे वो किसके टाइम पर थे, तो ये औरंगजेब के ही टाइम पर हिंदू सेनापति थे। Question number thirty four, IFFCO I F F C O क्या है? तो I F F C O ये क्या है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, भारतीय कृषक सहकारी संस्था है ये। ये इसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेशन। क्या होती है? इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन। और इसकी स्थापना हुई थी 1967 में। कब हुई थी? 1967 में। इसके हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और प्रेजेंट टाइम में इफ्को के जो चेयरमैन हैं वो हैं बलविंदर सिंह नकाई। कौन है? Balwinder Singh Nakai. Question number 35, communist international का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का बन, सदस्य बनने वाला पहला भारतीय थे ये एम एन रॉय थे। और ये कम्युनिस्ट इंटरनेशनल संस्था ये रूस की संस्था है। क्वेश्चन नंबर 36, निम्नलिखित गुफा चित्रों में सबसे पुरानी चित्र कौन से हैं? तो इनमें से सबसे पुराने चित्र कौन से हैं? एलोरा की गुफा में मिलते हैं सबसे पुराने चित्र। एलोरा की गुफा कहाँ पर है? ये औरंगाबाद में है, महाराष्ट्र में। क्वेश्चन नंबर 37, हम्पी के विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो हम्पी के विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कराया था ये कृष्णदेव राय ने करवाया था। और ये कृष्णदेव राय जो कि तुलुव वंश का शासक था, जो कि विजयनगर साम्राज्य का सबसे शक्तिशाली शासक था। क्वेश्चन नंबर 38, वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है।
तो वायुमंडल कब गर्म होता है? तो पृथ्वी से विकिरण द्वारा ये गर्म होता है। कैसे गर्म होता है? पृथ्वी से विकिरण द्वारा। क्वेश्चन नंबर 39, अशोक के शिलालेखों की लिपि क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन जो है अशोक के शिलालेखों की लिपि बतानी है। तो अशोक के शिलालेख दो लिपियों में मिलते हैं मुख्यतः, एक ब्राह्मी लिपि में और खरोष्टी लिपि में, जिसको हाइरोग्लाइफिक्स लिपि भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर सही होगा वो ऑप्शन डी वाला होगा, हाइपो हाइरोग्लाइफिक्स लिपि। क्वेश्चन नंबर 40, श्रम का बंटवारा नियंत्रित होता है। तो श्रम का बंटवारा कैसे नियंत्रित होता है? ये श्रमिकों की संख्या से होता है। कैसे होता है? श्रमिकों की संख्या से। क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में से कौन रूपांतरित चट्टान नहीं है? तो इनमें से बताना है कौन सी रूपांतरित चट्टान नहीं है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ग्रेनाइट। ये रूपांतरित चट्टान नहीं होती है, ये आग्नेय चट्टान होती है। कौन सी होती है? आग्नेय चट्टान होती है। और बाकी की जो है ये स्लेट, स्टफिक और संगमरमर, ये रूपांतरित या फिर कायांतरित चट्टानें होती हैं। Question number 42, Hunter commission की रिपोर्ट में किसके विकास पर विशेष जोर दिया गया? तो हंटर कमीशन की रिपोर्ट पर किसके विकास में जोर दिया गया? ये प्राथमिक शिक्षा पर इसके विकास पर जोर दिया गया था। और हंटर जो कमीशन था ये कब आया था? ये 1882 में आया था। कब आया था? 1882 में आया था, लॉर्ड रिपन के टाइम पर। क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो फ्रेंड्स जो दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है ये बेतवा नदी है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 44, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार राष्ट्रीय आपात की घोषणा निम्नलिखित में से किन परिस्थितियों में की जा सकती है? तो राष्ट्रीय आपात की जो घोषणा की गई है जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है, किन परिस्थितियों में की जा सकती है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, जब युद्ध, बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह होता है। तो फ्रेंड्स हमारे संविधान में तीन तरीके के आपात हैं, 300 आपातकाल है, तीन सौ बावन में दिया है जो कि राष्ट्रीय आपात है, और 356 में दिया हुआ है जो कि राष्ट्रपति शासन है, और 360 में दिया हुआ है फाइनेंशियल इमरजेंसी जिसे वित्तीय आपात भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राष्ट्रीय आपात की बात हो रही है, तो राष्ट्रीय आपात पहली बार कब लगा था? तो राष्ट्रीय आपात ये लगा था 25 जून 1975 को। कब लगा था? 25 जून 1975 को। और उस समय हमारे भारत के जो राष्ट्रपति थे वो फखरुद्दीन अली अहमद थे और प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी। क्वेश्चन नंबर 45, किस बैंक द्वारा किसानों को दीर्घकालीन वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है? तो फ्रेंड्स जो वित्तीय जो किसानों को दीर्घकालीन वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, भूमि विकास बैंक के द्वारा वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है। और भूमि विकास बैंक की स्थापना हुई थी 1957 में। कब हुई थी? 1957 में। क्वेश्चन नंबर 46, वर्ष 1946 में घटित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की? तो 1946 में जो अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता की थी ये जवाहरलाल नेहरू ने की थी। किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर 47, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो महमूद गजनवी का जो दरबारी इतिहासकार था ये फिरदौसी था। कौन था? फिरदौसी था। ये क्वेश्चन बहुत ही कंफ्यूज करता है और अलग अलग एग्जाम्स में भी ये पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 48, मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो इनमें से मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? तो अभी इससे पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, तो ये विशाख दत्त मुद्रा राक्षस के लेखक हैं। Question number 49, British Bharat British Bharat का प्रथम वायसराय था। तो फ्रेंड्स ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय कौन था? ये लॉर्ड कैनिंग था। कौन था? Lord Canning. Question number 50, आज का लास्ट क्वेश्चन, संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? तो संवाद कौमुदी पत्र के संपादक जो थे, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, राजा राम मोहन राय थे। और ये 1821 में संवाद कौमुदी पत्रिका के संपादक बने थे, ये पत्रिका निकली थी। और राजा राम मोहन राय जो थे ये ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। कौन से? ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। तो फ्रेंड्स ये थे 50 क्वेश्चंस जो कि यूपी बीएड के एग्जाम में पूछे गए हैं, और आप लोग मुझे अपने अपने स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।